<laughs> पता है तबस्सुम, जितना मम्मी पापा से दूर होने पर दुख हो रहा है उतना ही तेरे से दूर होने पर दुख हो रहा है। आज तक मैं हमेशा तेरे साथ रही हूँ, तेरे बिना मैं कैसे रहूंगी? अरे बाबा तू चिंता क्यों करती है, हम हैं ना। कुछ ही दिनों में हम तेरे घर के पास ही एक घर ले रहे हैं ताकि मेरे इंस्टीट्यूट की ग्रोथ हो। जब हम वहां पढ़ाएंगे तो तुमसे भी मिल लिया करेंगे, इसलिए बेफिक्र रहो, हम भी तुम्हें बहुत याद करेंगे।
चिंता मत करो तबस्सुम, मैं तुम्हारी प्यारी सहेली का बहुत ख्याल रखूंगा। हाँ, अब हम चलते हैं।
इसके बाद संकेत की गाड़ी चल पड़ती है। संकेत की सिर्फ एक बड़ी बहन आकृति ही थी जिसकी शादी हो चुकी थी। वह दुर्गा का गृह प्रवेश करवाकर उसका स्वागत करती है, उसे घर के तौर तरीके बताती है और धीरे धीरे वह घर में सब कुछ सीख जाती है। जिसके बाद नंद अपने घर चली जाती है और संकेत के साथ ही दुर्गा भी घुलने मिलने लगती है। एक शाम वो उसके लिए गजरा लेकर आता है और उसके बालों में लगाता है।
दुर्गा, तुम्हें ये तोहफा कैसा लगा?
जी बहुत अच्छा, आप सच में बहुत अच्छे पति हैं और हम आपके साथ बहुत खुश हैं।
मैं भी तुम्हारे साथ बहुत खुश हूं दुर्गा, और तुमसे बहुत प्यार करता हूं। शुरू में लगा था जैसे कि तुम हमेशा उदास ही रहोगी। अरे तुम्हारी फ्रेंड है ना तबस्सुम, कितना समय हो गया तुम्हें उसे मिले हुए? हाँ, बुला लो उससे, मिल लो, अब तो वो यहीं रहती है ना।
जी आप सही कह रहे, मैं बहुत जल्द उसे बुलाऊंगी। वक्त गुजरता है और दुर्गा तबस्सुम को मौसी बनने की खुशखबरी देती है। इसके बाद वह उससे मिलने आती है और जोर से गले लगा लेती है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह दुर्गा, तुमने हमें बहुत बड़ी खुशी दी है, तुमने तो हमें खाला बना दिया। अब देखना हम अपने होने वाले बच्चों के साथ कितना खेलेंगे। जी चाहता है तुम्हें अपने सिर पर बिठा लें। उसकी जरूरत नहीं है, तूने वैसे भी मुझे अपने सर पर ही बिठा रखा है। जब से मिली है तेरी जैसी प्यारी दोस्त हर किसी को कहाँ मिलती है। और जरा आराम से, तेरा बाबू है मेरे पास। हाँ वही वही, मैं होने वाले बच्चे के लिए कितने सारे खिलौने लेकर आई हूँ। ओहो, अभी से इसकी क्या जरूरत है, बच्चे को आने में पूरे नौ महीने बाकी हैं। अरे तो क्या हो गया, उसके आ जाने पर तो पता नहीं मैं और कितने खिलौने ले आऊंगी। तभी हाथों में गुब्बारा और पालना लाते हुए आकृति कहती है, अरे अरे सहारा प्यार अगर बच्चे की मौसी ही लुटा देगी तो बुआ क्या देगी ठेंगा। अरे मैं भी अपने बच्चे के लिए बहुत कुछ लाई हूँ। बड़ी आपी आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम सुनाओ। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे हैं। दीदी मुझे भूल गई आप, सारा हालचाल तबस्सुम से ही ले लीजिए आप तो। नहीं ऐसी कोई बात नहीं, मुझे तुम्हारी भी परवाह है, इसीलिए तो तुम्हारे लिए ढीले ढाले सूट और मैक्सी लाई हूँ ताकि आराम से रहो। Thank you दीदी। अब इसमें thank you की क्या कहने की बात है, वैसे मुझे इतनी आस तो है कि तबस्सुम यहाँ पर रहने आ गई है तो तुम्हारा बीच बीच में ख्याल रख लेगी, वरना मेरा तो ससुराल इतना दूर है कि आने में टाइम लगता है।
आप बेफिक्र रहिए आप ही, मैं हूं ना इस ढक्कन के लिए। आप दोनों बैठ जाइए, मैं गर्मा गर्म कॉफी बनाकर लाती हूँ। अरे पागल, तू क्यों जा रही है, तू बैठ, मैं दोनों के लिए बनाकर लाती हूँ। पागल है तू, तुझे ऐसी हालत में सिर्फ आराम करना है, जितनी देर हूँ सेवा करवा ले। <laughs> अच्छा ठीक है बाबा। फिर तबस्सुम दोनों के लिए कॉफी बनाकर लाती है और उन्हें पिलाती है। नौ महीने गुजरते हैं और उसकी डिलीवरी पर नंद भी आ जाती है। दोनों उसका तब भी बहुत ख्याल रखते हैं। एक दिन संकेत आर्यन को एक साल का पीठ पर बिठाकर खिला रहा होता है। गिरने वाला होता है कि तबस्सुम आकर बचा लेती है। अरे जीजू आराम से, वो गिर भी सकता था अभी।
अच्छा हुआ तुमने उसे बचा लिया, अब धीरे धीरे माँ पापा बोलने लगा है। पूरा नहीं मतलब आगे आगे का शब्द लेता है, अब जल्दी से ये खाला या मौसी कहना सीख जाए।
हाँ बिल्कुल जीजू, ऐसा ही होगा। वैसे आज मैं दुर्गा के साथ शॉपिंग करना चाहती हूँ, इसलिए अपने बेटे को आप अच्छे से संभालना, मैं अपनी फ्रेंड को लेकर चलती हूँ। कहाँ है तू? आ गई मैं, ये देख। तबस्सुम दुर्गा को देखते ही रह जाती है। उसने सुंदर सा लॉन्ग ड्रेस पहना था। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, हबीबी बड़ी खूबसूरत लग रही है हमारी दुर्गा। अब हूं तो लगूंगी ही। <laughs> अच्छा संकेत जी, आप आर्यन का ख्याल रखना, हम दोनों आते हैं।
ठीक है।
दोनों सहेली एक दूसरे के साथ पहले मूवी देखने जाती हैं, फिर शॉपिंग करके गोलगप्पे मोमोज का मजा लेती हैं। <laughs> कितना मजा आया ना मूवी देखने में। इतने समय से हमने तुम्हारे साथ वक्त ही नहीं बिताया था दुर्गा, पर आज बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे भी तबस्सुम, तेरे साथ रहकर वक्त गुजार कर मेरा दिल खुश हो गया है। ऐसे ही हमारी दोस्ती सलामत रहे, किसी की नजर ना लगे इंशाअल्लाह। अरे पागल, तेरी आंखों में आंसू क्यों आ रहे हैं? तेरी भी आंखों में आंसू आ रहे हैं, क्या करें, पल ही ऐसा है। दोनों एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा दिन बिताकर घर लौट जाती हैं। दो साल बीत जाते हैं। आर्यन तीन साल का मासी मासी, मम्मी पापा, बुआ बोलने लगता है। एक दिन आर्यन को सुलाकर वह उठ रही थी कि तेज खांसी आती है और उसके मुंह से खून निकलने लगता है। हे भगवान, ये मेरे हाथ पर खून, ये सब क्या है? नहीं, मैं उन्हें नहीं बताऊंगी।
क्या हुआ दुर्गा, तुम्हें एकदम से इतनी तेज खांसी क्यों आई? मैं पानी लाऊं क्या?
अरे आप परेशान मत होइए, मैं बस अभी आई। दुर्गा वॉशरूम में जाकर हाथ धोती है। अगले दिन वह नॉर्मली काम करने लगती है, पर रसोई में बेहोश होकर गिर पड़ती है। संकेत उसे फौरन अस्पताल ले जाता है, जहां डॉक्टर उसका चेकअप करने पर बताते हैं कि उसे कैंसर की बीमारी है। ये सुनते ही संकेत रो पड़ता है।
क्यों भगवान जी, क्यों आपने मेरे साथ ऐसा किया? मम्मी पापा तो पहले से ही नहीं है, दीदी भी दूर रहती है। अब मेरे बच्चे को उसकी माँ से अलग मत करो, उसे ठीक कर दो। मैं तबस्सुम को बुलाता हूँ, वो जरूर कुछ हल निकालेगी।
नहीं संकेत, आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे, आपको मेरी कसम। मैं नहीं चाहती तो मेरी ये खबर सुनकर परेशान हो जाए। वैसे भी डॉक्टर ने मुझे लास्ट स्टेज बताया है, मेरे पास छह महीने हैं, मुझे खुशी खुशी रहने दीजिए। और हाँ, मेरे बच्चे का आप बहुत ख्याल रखना।
चुप करो दुर्गा, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। हमारे बच्चे का ख्याल तुम ही रखोगी।
डॉक्टर ने संकेत को जवाब दे दिया था। ज्यादा समय ना होने की वजह से संकेत बार बार तबस्सुम को घर बुलाता और दोनों सहेलियां खूब बातें करती हैं और तबस्सुम आर्यन के साथ भी खेलने लगती है।
बड़ा हो गया है, बड़ा हो गया हमारा बच्चा। आर्यन, मासी बोल, मासी। माची माची। <laughs> अरे कितना प्यारा लग रहा है आज, इसने मासी भी कहना सीख लिया। माशाअल्लाह, आर्यन तो बड़ा प्यारा है, बिल्कुल तुझ पर गया है दुर्गा। शक्ल में ही भला मेरे पर गया हो, पर अब इसमें बहुत ज्यादा तेरे गुण भी आएंगे। मेरे गुण क्यों आएंगे? तू पागल हो गई है क्या? जीजू के आएंगे। हाँ मतलब तू इसे अपनी भी अच्छी अच्छी बातें सिखाना। क्यों नहीं? धीरे धीरे दुर्गा का वक्त जितना कम होता है उतनी ही उसकी तबीयत खराब होती है और वह तबस्सुम से अपने कैंसर की बात छुपा कर रखती है। लेकिन पांचवें महीने में ही दुर्गा अपने पति और बच्चे को छोड़कर चल बसती है। इस बात से संकेत बहुत टूट जाता है। तबस्सुम को तब दुर्गा की बीमारी के बारे में पता चलता है और वह संकेत से बहुत नाराज होती है। लेकिन आकृति के समझाने पर वो समझ जाती है और छोटे बच्चे का ख्याल रखना और संकेत के लिए खाना बनाने के लिए वह सुबह शाम घर पर आने लगी थी। घर की सफाई करती थी। एक दिन आर्यन को गोद में खिलाते हुए, अरे अरे आर्यन बेटा, तू रो क्यों रहा है? चल चुप, नीनी करने का टाइम हो गया है, सो जा। जू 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 जू। यशोदा का नंद लाला ब्रिज का उजाला है, मेरे लाल से तो सारा जग झिलमिलाए। लो सो भी गया। लगता है इसे मेरी लोरी की आदत हो गई है।
तबस्सुम कितने अच्छे से मेरे बेटे को संभाल रही है, सुबह शाम ख्याल रखती है, मेरे लिए खाना बनाती है, मेरे बच्चे को नहलाती है, सुलाती है। ये देखकर आज दुर्गा बहुत खुश होगी।
आकृति दूर रहती थी, इसीलिए तबस्सुम ही बच्चे का ख्याल रखती थी। कुछ दिनों बाद वह रहने के लिए आती है और बहुत नोटिस करती है कि तबस्सुम संकेत और बच्चे का कितना ख्याल रखती है, और ये सब देखकर उससे रहा नहीं जाता तो अकेले में कहती है, मैं जो भी कहने वाली हूँ बहुत सोच समझ कर कहूंगी और इस बात पर तुम अमल करना। आर्यन की जिंदगी का सवाल है। देखो आर्यन बहुत छोटा है, लेकिन दुर्गा के जाने के बाद तुम उसका बहुत ख्याल रखती हो और वो तुम्हारे साथ बहुत खुश है, तुम्हारे बिना सोता भी नहीं है और तुम संकेत का भी बहुत अच्छे से ख्याल रखती हो। इसीलिए चाहती हूँ कि तुम संकेत से आर्यन के लिए शादी कर लो। देखो उसके लिए कोई दूसरी सौतेली माँ आएगी तो वो वैसा प्यार नहीं करेगी जैसा प्यार तुम आर्यन को करती हो। प्लीज मेरी बात मान जाओ। आपी, ये आपने क्या कह दिया?
दीदी, ये क्या बेकार की बात है, मैंने सब कुछ सुन लिया। आप सोच भी कैसे सकते हैं कि तबस्सुम हमारे लिए अपनी जिंदगी दांव पर लगाएगी? ये उसकी जिंदगी का सवाल है, उसे ही फैसला लेने दीजिए।
प्लीज तबस्सुम मेरी बात को समझो। संकेत तुझे कुछ नहीं पता, मैंने सब कुछ देख कर ही बोला है। आपी, संकेत जी मैं इस रिश्ते के लिए तैयार हूँ। मैं आर्यन को वो हर प्यार दूंगी जो दुर्गा उसे देना चाहती थी, और आज मैंने बहुत सोच समझ कर ये फैसला किया है। आप क्या चाहते हैं? क्या मेरे साथ खुश रह पाएंगे?
इसका जवाब मैं तुम्हें अभी नहीं दे सकता। मुझे बस अपने बेटे की चिंता है। अगर तबस्सुम हाँ कहती है तो मैं भी तैयार हूं।
मैं जानती थी तुम दोनों आर्यन के हित में फैसला करोगे। तबस्सुम, उसे दुर्गा का प्यार भी और अच्छाइयां भी देना। जी आप ही। इसके बाद तबस्सुम अपने घर वालों को बताती है। बिना किसी ऐतराज के वह भी तबस्सुम का निकाह संकेत से करवा देते हैं। इसके बाद संकेत और तबस्सुम आर्यन को हिंदू और मुस्लिम दोनों की अच्छी तालीम देते हैं और उसके भविष्य में बहुत कुछ करते हैं। इस तरह दोस्तों आप देख सकते हैं दो सहेलियों की दोस्ती दो धर्म से परे थी, जहां सिर्फ प्यार, सम्मान और भरोसा था। दोस्तों आपने सुना होगा कि औरत ही औरत की दुश्मन है, लेकिन ये बात सरासर गलत है। बल्कि तबस्सुम जैसी औरतें ये साबित कर देती हैं कि एक बच्चे की परवरिश और एक सहेली का परिवार उसकी जिंदगी से ज्यादा जरूरी है। क्या आपकी भी कोई इतनी पक्की सहेली है जो आपके लिए कुछ भी कर जाए? कमेंट बॉक्स में हमें उनका नाम जरूर बताएं और इस कहानी को अपनी बेस्टी के साथ शेयर जरूर करें।